असलाम कुना जिन माहें शेफ ऐसल तान डी सो पे अफ्तारवित फैसल तमाम बैतरीन प्रोग्राम ता जेला खणी प्या चूँ डेली तान जी फर माईश हूँ पूरू को प्या पांची भी रैसेपीस ठाइन से कारूं प्या आई हाने मिठ्धन ते अची आई हुचा करना थ इद चय पर ही मिठ्धा भी तान के ठाइन से कारा में प्याओं था है नोट कन्दा पांची को जिन जिन जिए फर माईश हूँ आ है मिठ्धन जिए जरूर ठाइन जो आहीं जिका कहा थाए घा सा मिठ्धा ठाइन हुथा ए तालो कोकिंग ऑईल आहीं तालो बनास पती गी आगर, वायितमीन ए, आई डी का परपूरह है, लो कोलिस्ट्रोल आई यानि कोलिस्ट्रोल के कंट्रोल करे तो, ओमेगा 3 यह सिक्स मौझूद है जीको टाहं जी बॉड़ी के नीरूं दिया जला MP4, अजी हड़ीन के नीरूं दिया, sfाईधारी ॡमेगा 3 nårव्थी पकाओ हमें सैत्मन बनाओ अई जड़े था ये कोकिंग ऑईल बनासपती की इस्तमाल कंदा हो तो ता ये खादन के अना वर्दीक मज़ेदार ठाइं दो जरूर वठो पैकिंग इंजी पंज लिटर में घी भी मिले पर पंज लिटर जी थेली भी मिलन दिया ठीका आई बहुत तल मा चाली गिलास में चार खंड़े चमचा विजन दो खीर में प्यों थदे पाणी में विजी प्यों नंडा बार खीर न था प्यांदा उनमें थोड़ो मिलाए डियो ता टेस्ट चेंज दिन दो बार शौक सा खीर पीयन दा तमाम पैतरिय उन शर्बा था अफ्तारी में सहरी में था इनके इस्तमाल करें सब्सक्राइब होता टेंक आए टेंक जा चार फ्लेवर मार्केट में मौझूद हैं कीनू, मौसंभी, मैंगो यानि अंब, आयों सागर पाइनपिल है जेको पैकेट तानी सो प्या ही आहे ट्रे लीटर यानि ट्रे जग जो हिको पैकेट आ इन अजे इलावा फ्लेवर में मिलन प्या, स्ट्राबरी, चॉकलेट, पिस्ता फ्लेवर में मार्केट में अवैलेबल हैं मलका फूड जी वसी रेंज है, मलका फूड में कोर्मो, बिरियानी, इन इलावा पुलाओ, चार गोश मसालों नहारी आहे, कड़ाई गोश आहे, घ आफी असानी थी विंदिया, अजो की रैसेपी चा थाईं पर आजो की रैसेपी थाईं पर मलाई बोटी, मलाई बोटी जी फरमाईश भी है, मलाई बोटी हाने इदाय ताम आनू ठाईं दूआ, डिफरेंट की समझा बार्बीक्यू, अगर असा थाईं दासी खीर नी, तम मलाई बोटी, मलाई बोटी की फरमाइश भी थी और मलाई बोटी अब इद रैसेपी, मैं अधाय मर्कश होगा एक, बनाते ही यह चावलो को भिक हो के, पीथ के muk servicios बहुत मेहनत है, यह फोरान की की 15-20 बनने वाली खीर है, जैसे हम पैक्किट लेके हाते हैं, एस तरह का प् परनासपती घी के साथ, वाइटमीन ए और डी से भरपूर है, लो कॉलिस्ट्रोल है, आपकी बॉड़ी कॉलिस्ट्रोल करता है, ओमेगा 3 और 6 मौजूद है, जो हमारी बॉड़ी की नीड है, रिक्वार्मेंट है, ओमेगा 3 के हम कैप्सॉल्स लेते हैं, तो आप ये ओल यू कुकिंग ओयल पर तभी तो कहते हैं, अमा तालो में पकाओ, हमें सहतमन बनाओ, इसकी पैकिंग जो है, पांच लीटर में टिन पैक मिल रहे हैं, बनासपती घी भी, कुकिंग ओयल भी, और पाउच मिलते हैं, एक लीटर वाले आप मार्केट से ले सकते हैं, बॉटल चोट सबस्तमाल करते हैं, इसको आप दूद के साथ भी बना सकते हैं, इसको आप तुख बलंगा डालके फालूदे समीयां के साथ, डिफर्ट वैरियेशन कर सकती हैं, एक बटल से चालीस ग्लास बनते हैं, और एक ग्लास में चार खाने के चमच हम यूज करते हैं, कुदरती, अ रेंगो, औरेंज, मसंबी और पाइनेपल, लें और एक शाशे भी मिलता है, एक ग्लास वाला ठीक है, पाकुला, फुल क्रेम मिलके, प्यूर नेचर मिलक, बैटरीन, पैकी में दस्यावे, एक लीटर, एक पाव में, और उसके इलावा इसके फ्लेवर्स हैं, पाकुला में जो हैं, पिस्ता, स्टॉबरी, और चॉपले, मलका फूट की वसी रेंज है, मलका फूट में हैं, मसाले जो हम यूज करते हैं, रोज मरा में, प्लेन मसाले जो लाल में चल दी, धनिया, पॉडर, गर मसाला पॉडर, इसके लावा रेसिपी मिक्स मी हैं, जिसमें कड़ाई अचार गोश, कॉर्मा, बिरियानी, पुलाओ, डिफिन तब की रेसिपी आपको मिलेंगी, समय हैं, की मार्केट में अवेलेबल हैं, ब्राउन ओनियन अवेलेबल हैं, और इसके लावा हमालें पिंक सॉल्ट है, जो मैं आपके सामने यूज करता हूँ, एनिक्स माइसात, जूसर, ब्लेंडर, चॉपर, हैंड, बीटर, हैंड, माइक्सर, माइक्रोव, और वागेरा, आज की जो रेसिपी बन रही है, सबसे पहले हम बनाते हैं, मलाई बोटी की रेसिपी, मलाई बोटी के लिए आपने तीन पाउ से एक किलो जितनी सीने के पीस लेने हैं, अच्छ तो वो आप इसी मेरिनेशन से बना सकती है, हड़ी वाला, मेरिनेशन जिका है, बगेर हड़ी बोटी बोटी हों जो इन चोकोर बोटी हों जो आसा बाहर मार्किट में भी खाइंदायों, उन्हीं साइज बोटी हो जो ट्रे पाका हिकर के लोगा, हड़ी वारी में भी करें स यह हमारे पास है तकरिबन तीन पाउ से 1 किलो के करीब ठीक है बाल में डालते हैं मरेनेशन के लिए ट्रे पाका 1 किलो जैतरी मुर्गी इसमें हम डालेंगे दही दही हमने कितना डालना है इसमें 6 खानी के चमच ठीक है अधा पाव बन जाएगी अगर आप अधा पाव के साफ से भी देखती है तो आधा पाव दही बन जाएगी अधपा डही ठाई विंदी च्छ टेबिल स्पून ठीका अधपा डही हली वही हिक किलो खा ट्रे पाज एतरी असायन में विदिया चिकन अध्रक तुम जो पेस्ट बखाने के चमच तीन अधद हरी मिर्चें पेस्ट बना लेंगी यह भी एक खाने का चमच बन जाएगी ट्रे अधद सावा मिर्च पीसे उनने जो पेस्ट करे चलंदो साय मिर्चन का फ्लेवर डाटो सुठ होई दूआ ठीका बखाने चमच अधरक तुम जो पेस्ट यानी ट्रे अधद सावा मिर्च तीन अधद हरी मिर्चे चली गए पेस्ट बना के दो खाने के चमच अधरक अब हम इसमें डालेंगे fresh cream fresh cream कितना जाएगा 1, 2, 3 4 tablespoons अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन खाने के चमच लेमन का जूस बखा ट्री खानजा चमचा लीमे जूरस ठीक हा दो से तीन टेबिल स्पून आपने इसमें लेमन जूस डालना है मलाई बोटी बन रही है और यह इदी स्वेशल रेसिपीज हैं जबरदस किसम की और साथ ही हम बना रहे हैं खीर मिक्स ठीक है खीर बना रहे हैं बहुत ही कोई रेसिपी खीर की फर्माइश बहुत आ रही थी तो आप लोग नोट कर लीजेगा यह हो गया यह तकरबन तीन से चार टेबल स्पून जितना हमने इसमें डाल दिया है लेमन जूस ठीक है अब इसमें मसाले क्या जाएंगे हाने इन में मसाला चाविंदा यहां तक की रेसिपी रिपीट करा रहा हूं दुबारा तीन पाउ से एक किलो जितना चिकन था उसमें एक खाने का चमच हमने डाल दिया हरी मिरच का पेस्ट यानि तीन अदद हरी मिरच है दो खाने के चमच अधरकलेसन का पेस्ट छे खाने के चमच दही चार खाने के चमच आपने इसमें डाल दिया है फ्रेश क्रीम ठीक है और चिकना है, हलीवारी खणो या बगएर हडीजे, ठीका, चार खणीजा चमचा ड़ी, अधपा, चार खणीजा चमचा बयलाई यानी क्रीम, उनने का पो अध्रग तुम जो पेस्ट बग खणीजा चमचा, सावा मिर्च ट्रे पीसे पेस्ट करें विजजा जो हिक खणीजा चमचा अठांदो, ली में जो रस इन में हलेवा, चार खणीजा चमचा, ठीका, उनने बाद इनके मिक्स को, हाने इन में मसाला चाव इंदा, कारा मिर्च, पीठल, हिक चाय जो चमचो, जीरो, तैजमथा, सेके, कुटे, विजण दो, हिक खणीजा जो चमचो, अच्छा मिर्च, वाइट पेपर, इनके दक्नी मिर्च भी चपवा है, तराबाद भी मिर्च भी चाय जो चमचो, अच्छा मिर्च, पीठल, जीरो, जीरो, पीठल, जीरो, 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 काली मिरच का पॉटर एक चाय का चमच नमक चाय का चमच सफेज जीरा भुना कुटावा डेड़ चाय का चमच गरम मसाला पॉटर एक चाय का चमच साबिध धनिया भुना कुटावा दो चाय के चमच चिकन पॉटर एक चाय का चमच काली मिरच एक चाय का चमच पॉटर सफेद मिरच जिसे हैदरबादी मिरच भी कहते हैं दकनी मिरच भी कहते हैं वाइट पेपर भी कहते हैं सफेद मिरच ठी और अगर सफेध मिर्च नहीं तो लेगा तु ढबले देए डभर मिर्चת यह सारे मसाले डाल दीए और इसके बाद इसको हम अच्छी तरह तरह ना करेंगे, हाथ से अच्छी diff फार ना के मेरिनेट कंदा और इसी के साथ हम इसामें डालेंगे Дो खाने के चमच ग्या लो खाने के हम चमच डालेंगे तल важно तलो कुटिंग ओल टो तलो टेबल स्पून जाएगा तलो कुटिंग औल लएक मैरिनेट तो जाया है लो जल्दी बनानी तब भी बना सकती है जितनी ज्याता होगी उतनी ही तब इस अच्छी होगी हड़ी वाली चिकन अगर आपने अफ़तारी में बना एक रात पहले ही मेरिनेट करके रखिए रहा है पहले है अगर आप दो पहले है तो अगर राग्य मेरिनेट कर रख जो तरह सुथी ठंदी चंगी तरह सजा मसाला डाही क्रीम सब मेक्सी वने अच्छा इसको फिर हमने घ् पर आपने ग्रेल करना है 180 ए 200 डीघरी पर आपने प्रीहिट करना है और उसके बाद आपने जया कि पंद्रा मिंट पर प्रीहिट करके फिर आत लगा लगा देनी, 20-25 मिनट में हो जाएंगी, 10 मिनट के बाद आपने बोटियों को ट्रे निकाल के बोटियों को पल्टा देना, फिर दुबारा लगा देना, अलका सा बुरश से ग्रीस किजिएगा बटर या ओल, और अगर अगर आपने फ्रेंक पन में बनाना है पतीले में बनान पूरे मसाले के साथ, अगर एक एक बोटी स्किवर में डाल के उस तरह बार्बी क्यू भी कर सकते हैं, सारे तरीके आप लोग को अंदाजा हो जाएगा किस तरह करना है, ठीक है, हाने इनके ताह ओवन में भी लगा ही सगोता है, तो यहाँ पे हम ग्रिल पैन लेंगे, मैं नरिब गुवरा ला फैने कमाझ तरहा खान्स भूर्ख शुटे, यह जिव टौइन भी आपर लूवर्ख पाहने का छूमाच मेन की ताह पूर्ख उपां अविड नय coppie कर सकते हैं, एक खाने का चमच में यह तरहा टुलो को किंग ब मुट जाला हिसलों को एड़ क्या दाल जेत्री बूत्यों के साथ उठाँ अठा कर आपने रखने जाना है children जलनी नहीं है medium to low flame, okay maybe URL trend आए तै जी मत्हा भी करे मिटी हो ता ठैंक पब्रॉइंक पैन फॉक आभ इस Isa बच ग्या वह अपने यह नी सोचना है कि प्याले में धही बज घए या पाण वीमिक्स्चिर मेराने डिस्कार्ट कर देना में इस बाद कर देना मैरीनेशनाओन मेरगे कभर भी कभी भी इसको दूबारा रूज्विद ने कोशिश आपने वा睡察 सब्सक्राइब बहुत पाण ने जीक्वीड करेंond तो बाग आए तब इस दफाई घुजना का दो अब यह बन रही है हमारी आप ग्रेल पे बोटियां ठीक है यह बनना शुरू हो गई है और इसको पांच मिनट के बाद हम पलताएंगे अभी आपने इसको टच निकरना है चाहिए आप तवे पे बना रही है चाहिए आप ग्र वेल्कम पैक नाजमीं ब्रेक इनका पे एता हैंयन सामु चिप कर बारबी कू ठाय प्यों फैके ताह चाहिए हो था हुथ अब या तो मकछन लेव या बनास पती घीले में में तलो बनास पती लिग हल्का ब्रश से आपने इसो भी लगाना ओपर से ताकि बोटी आपकी ड्राइन आउ पल्टाने होगा यह बार्बीकु का मार्क बन रहे हैं बार्बीक्यू का स्क्यू और टेक्सच्चर बन रहे हैं और आंच जो है बहुत तेज नहीं करनी कि जल जाए बहुत हलकी भी नहीं रखनी नॉर्मल रखनी है ठीक है यह आपको खुदी अंदाज होगा यह बोटी यह इने बल्टा दी दूसी तफ बन रही है अब हम बना रहे हैं खीर मिक्स ठीक है कि हम बनारे विपकुल एजी वे म तोड़ के breadcrumb की तरह बनाएं, तो ये बड़े slice हैं, तो मैं तीन ले रहा हूँ, इस तरह आपने तोड़ देना है, ठिक है, इसको हमने चला देना है, ट्रे ब्रेट जाए slice, या breadcrumb है तो वो भी आप यूज कर सकते हैं, बड़ा कि थाी वाया है, तो अब लेट कहीं, इसको हमने डाल दिया यहाँ तक्रबन दो कपके करीब बन गया, थीक है, ब्रेट के बने नि ब्र्ट करीब दोیں औरी के बने है, ड्रेट कम बन गए, और ब्रेट करीब धी prawn, km 2 कप के करीब अब यह बन गए साथ साथ हम बोटियों को भी देखते जाते हैं पल्टाते जाएंगे ताकि बोटियां हमारी खराब ना हो इसको हलका हलका फिर पल्टा रहो है इस तरह बारभी के बना के आपको एले का स्मोक देदें साथ ही बड़ी जबरस हमारी मलाई बोटी तियार हो जा अब यहां पर हमने क्या करना यह मुझे अभी थोड़ा ज्यादा लग रहा है तो मैं थोड़ा कम करूंगा आपने दो कप लेना है ब्रेट कम ठीक है दो कप डबलोटी का चूरा हो गया और इसके बाद अब इसमें क्या क्या चीजे डालूंगा यह आपने नोट करनी हो और पिसी वी चीनी को आपने पीस लेना इसमें कितनी डालनी है एक लीनेडर दूटी एक लीनर खीड़ा ठीक है और अगर ज्यादा बनसे तो डबलोटी की स्लाइस आपने आपने पीज के डालनी या नौ खाने के चमच कर ले मैंने पूरी डाल दी थोड़ी सी बच रही थी आठ से नौ टेबल स्पून पीसी वी चीनी डालनी है ठीक है पाउडर करके चीनी को आपने डाल देना है आठ से नौ खाने के चमच तीन डबलोटी के स्लाइस को आपने चूरा बना दियाना है ब्रेट करम की तरह यह बहुत मज़े की खीर बनेगी अब इसमें हमने एक कप यानि आठ खाने के चमच मिल् खुष्क दूद आठ से नौ खाने के चमच पीसी वी चीनी तीन ब्रेट के स्लाइस जिसको हमने ब्रेट करम बना लिया था ट्रेड डबलोटी जा स्लाइस जिनके ब्रेट करी चाड़े हो खंडर पीठल अठ का नौ खान जा चमचा आई खुष्क खीर जे को उंदुआ है विजंदासी हिन में अठकान जे चमचा खीर जे को बारन के दिन दाई हूं पैकेट वारो इंफेंट वो नवर जो खुष्क खीर अलग सा मिलन दुआ ओवर जो इंफेंट वाला नहीं लीजेगा जो हम बच्चों को फीडर में डालके दूद देते हैं वो डिफरेंट होता जिस प्लेटर में आपने ये उतार नहीं बोटियां ठीक है फ्रेश सैलिट के साथ आप ये बोटियां मलाई बोटी हमारी इतियार हो रही है जो हो गई है इसको तार देते हैं उसके बाद दूसरी हम रखते हैं ठीक है फॉरं थी विंदियू मेरिनेशन करे रखो अच्छा मलाई बोटी जो आप हड़ी वाली बनाएंगी न तो कोशिश करें उसमें आधा चाय का चम्मच बीफ टेंडराइजर पॉडर डाल दें या कच्छा पपीता डाल दें अगर कच्छा पपीता वैसे एजी ली मिलता नहीं है गोश गलाने का पॉडर हर जगा मिल जाता है वो बोटी किते खुबसरत हमारी लग रही है अब यहां से जो हमारी बाकी बचीमी बोटी यह भी हमने इसमें रख देनी अच्छी तरह हिला के मेरीनेशन के साथ आपने पूरी बोटीयां ग्रिल ट्रेपे इस तरह लगा देनी और ऑईल ग्रीस करने की जोड़त नहीं है क्यों अमा तलो में पकाओ हमें साहतमन बनाओ तो आप इसमें बनाएं बहुत ही जबर्दस कोकिंग और बनासपती घी है वाइटमीन ए और डी से भरपूर है लो कॉलिस्टरल आपकी बोडी को कोरिस्टरोल करता है और उसके इलावा ओमेगा 3 & 6 मोजूद है ठीक है ओमेगा 3 & 6 ह हमें जरूरत होती है और आपकी खानों की घजायत और भी ज्यादा बढ़ाता है अब हमने चूला यहां पर अगेन ऑन कर देना है ग्रिल पर बोटी लगा दिया है तब्वे पर लगा सकती है सेम इसी तरह ठीक है है हाने असाने ठान पर जब तक यह बन रही है प्रैसिपिक शाटर दर्दरा मिलता है खुला वो एक यह आते हैं कंपनी के पैकेट्स में वो पौडर होता है वो नहीं डालना है कॉन फ्लोर की तरह बना है वो नहीं डालना है अपसे बैसिया चावल करना है ग्र I einthea कप एक पूछीवे चावल चावल चले जाए जए जएगे जएगे ठीक है और अगर आपको नरम करने चावल तो भिगोगे एक घंटा फिर चावलों को ठंडा करके उसके बाद में सुखा के चावलों को फिर आप ग्राइंड करके डाल सकती है लेकिन नमी नहीं होनी चाहिए वरना बैस्ट एक चावलों का आपको दही पीस नहीं देखें अब मैं इसमें डालूंगा बदाम का पॉडर आधा कप यानी 20-25 आपने बदाम लेने उसको ग्राइंड करके आपने आधा का बदाम का पॉडर डालना है यह हो गया हमारा खीर मिक्स तेया ठीका वी यह पंजवी धाना बदाम जा पीसे चट जो ही बदामी खीर ठान दी अ अब यह सारा मिक्सचर बड़ा जबरदस खुश्बू आरीस के अंदर से यह पूरा मिक्सचर आप बना के रखते हैं और ज्यादा करेंगी तो आपने फिर इसको डबल दो किलो में बनाने तो हर चीज डबल करने अगर किलो खीर नी ठाईने थाईने तो सब शेयों डबल कर दूद यहां पर जैसे गरम होगा यह पूरा खीर मिक्स जो है इसके अंदर डालेंगे और इसको पकाएंगे पंदरा मिनट में आपकी खीर तियार हो जाएगी इसके बाद इसमें लवाजमार तनेंगे केवड़ा वाटर डालेग और थोड़ा सा जर्दे का रंग एक तरह देख सेख़ें अधर यहां आपके अपर जिर निकाल जैसे पूरी पराथे उसके बाद यहां रखें जोपिस मर्चा तरह जाएं पराथा रोल कर सकती है। इसको बहुत मज़े के लगेंगे चपाती नान के साथ खाये एक उनकाए बल्टे हैं तरह प्लताइं दो फार जूती है तरह कहाँ अफना अगा नहीं श्यास कर रहा हैं जो तर हो और जिदया बार्वी को भी उसका बहुत रहा है जल यह भी तरह कर दो को तुट है कि अविद जह सरे कि पकता रहे अगर तो नहीं पर लिटर करें तो आइन तमाम बैतरी नहीं रेसिपिया नहीं रहे हैं जो हर शे ताजिब अभी अप्रों नहीं चाहिए पर आम इसमें पारीक पिसावा और चीजें लगने में चाहिए अब यहां पर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको पकाएंगे 15 मिनट पर पंदरा मिनट नहीं बड़ी जबरदस काड़ी आपकी खेट प्यार हो जाएगी यकिन करें बहुत ही जबरदस बहुत इजी थीर मेक्स है यह तेकर यह आप अराम से बना सकते हो इसको अपने करें इसको पर आप अजारी जारी फॉरन फॉरन मैं पल्टा रहा हूं ताकि वह पक्के सब्सक्राइब जाए बोटी के मसाला उतरे ना इस तरह आपने करना है बोटी का मसालो लहे ना अच्छी तरह इसको पकने दें और बाद में जब ग्रिल ट्रेपे इस तरह यह साइद प्रॉटी आप जाते हैं यहाने ही घाटी इते हैं शुरू थी इंदि इंदी यह 15 मिल में ताँजी ही एक इंद आप जब दोक्ति तरह शो ड़गा जी तरह ब्रेड़ किया जाए निदर दाना सा देगा जैसे कुलफी के नदर आतना इस तरह का मिक्सर अच्छी तरह आपन बेटियां प्लताए जाएं आथी समुक देना चाहते हैं तो आप वोटियां बन Thai, प्याले आपटिमे अंडी समुके आप इसको कोईले के आप मार्क यहारा है जैसे 1837 शिथ क्यूश्ग में जा जा रहा है यह जिसे 181% कियू नचार है खीर तियार करेंगे हम पूरी complete break के बार लेटेंग शॉर्ट में वेलकम बेक नाज़रें ब्रेक तेवरें का परीत आएंसामू जेका खीर नीट है पर ये बोटियां मैंने निकाल दी है तरह बुते हैं बार्वी-क्यू आप देख सकते हैं ठीकर ये देखें ये हमारी बार्वी-क्यू तियार हो गई है इस तरह और ये खीर हमारी बिल्कुलत तियार आएगा भी आज्ँटे दै कर दहो पे आदे टाने जो रंग जेको है थोड़ो गोल्डन शेड में अची वेने तहिन में में चावी दो जाफरान है तो जाफरान डालें थोड़ा सा अगर आपके पास है नहीं तो आपने और इंज फूड कलर थोड़ा सा देना है लाइट सा इसके अंदर एक पिंच और केवरा वाटर डाल दिय यह बिलकुल गाड़ी होना शुरू हो गई है कंसिस्टेंसी देखें और यह रखने से और गाड़ी हो जाएगी रखन सा अना गाटी थी विंदी जबर्दस खीर मेक्सा है तो बार्र बजे रिपीट चलेगा ज़रूर मिस्स नी कीजिएगा देखिएगा और यूट्यूब पर हमारा चैनल बनावा है कुकिंग विद वैसल आप यूट्यूब पर सर्च करें वहाई रेसिपी मिल जाएगी उसके एलावा मेरा वाटसप नमबर है 0 3 1 4 2 6 7 5 3 1 1 0 3 1 4 2 6 7 5 3 1 1 ये मेरा वाटसप नमबर है अब आपको लिंक वगर चाहिए इन रेसिपी के कुछ पूछ ठंडा करने के बाद आपने ये खीर सर्फ करनी है अगर एद के लिए बना रही है तो रात को भी बना कि आप फरिज में रखते हैं ठेका अगर एद जल अठाय उप्या तर राज जो ठाय फरिज में रखी चड़ों खराब ना ते लिए बन कर दिया बड़ी जबर्दस इसक इसा जी खीर नी कटन दासी थदो करें पो इंजे मता था बाकी शेयों विचन दो एक लीटर खीर हमारी बनी है ठीके एक लीटर दूद तक्रवन साथ से आठ प्याले इसमें से अराम से बन जाएंगे सत्त का अठ प्याला हिनमा अराम साथ मानों खाईंदा बैतरी रखन का पुवधी की जबरदस्ती विंदी अच्छी तरह उतार दें और पतीले में जो पच्छा वो फारबाद में अच्छी तरह आपने निकाल लेंगे अजय के अब लगाएंगे चांदी का वर्क अगर नहीं मिलता तो जरूरी नहीं अगर मिलता है तो लगाएं क्योंकि चांदी के वर्क से मीठे खुबसूरत लगते हैं अब हम इसमें क्या डालेंगे पिसावा ये कटावा नारियल डाल दें अच्छा ये भी आप्शनल हैं बहुत से लोग नहीं खाते हैं तो मर्जी आपकी हैं डूंगी कट्यल ये विजी चली ठीका किश्मिश उपर से डाल दें इस तरह किश्मिश की डंडियां हटा के अपने किश्मिश डाल देनी हैं देखें किती जबर सी गाड़ी सी खीर हमारी बनती जा रही है इसके बाद चांदी का वर्क एक लगा देते हैं इसके पर इसे रख के हलका से इसको टच करें ताकि इसके पर चिपअक ज़ए चांदी जो वर्क मता लगाइं दो चांदी कवरक लगाने के बरद और मजीद किश्मिश ऑन बदाम इसके पर डाल दें हाने जम था वी जन दूसी बदाम स्लाइस में कटिंग इवा बारिक बदाम थाफ कब जितना यह बदामी खीर है हमारी ठीक है इसके बाद गुलाब की पतियां अगर आपको मिल जाती है तो यह थोड़ी से इसके उपर इस तरह डाल देए खीर में खुबसूरत लगती है गुलाब की पतियां गुलाब जी पती हो लेकिन मिटी ना हो ज़े दोई चंगी तरह पो इस तरह गुलाब की थोड़ी पतियां डालते हैं तो इससे क्या होता है खीर में खुबसूरती है ठीक है यह हमारी दूनों रेसिपीस कंप्लीट हो गई है और कल 12 बजे रिपीट चलेगा ठीक है कल 12 बजे अब हम बनाते हैं अब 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 ड्रेंक केडिया समट मट मश्रूब यह मश्रीक रूफजा तमाम पहत्रीन शर्पात है कुदरती अर्किया तो इंफनन का त्यार थेला है तो इनगे लास अगणादा सी हिक ग्लास पानी एक ग्लास हमने लेना है ठंडा पानी और एक ग्लास में हम डालेंगे चार खाने के चमच रूफजा ठीक है चार खाने के चमच आपने रूफजा लेना है इसको आप दूद के साथ बनाएं ठंडे पानी के साथ बनाएं वह आपकी मर्जी है बच्चे शौक से पीते हैं तो यह जो कम्प्लीट थी हो शर्पत ठीक है कल रेपीट देखेगा बारा बज़े सिंध्टीवी एच्डी कुकिंग शो या कुकिंग विद वैसल पे सर्च करेंगी और कल दुबारा नहीं रेसिपी के साथ आएंगे देखेगा जबरसी हम रेसिपी बनाएंगे अपना बहुत सरा खेल रखेगा दो में दर खेगा इंशाला सुबाने बारे वागे रेपीड आलन्दो सिंध्टीवी एच्डी कुकिंग शो या कुकिंग विद वैसल सर्च कंदो सांचो यूट्यूब चैनल होते रेसिपी अप्लोड थेंदी पांजो कोड सारो का यलोग जो सुबाने भी इज़े साबसा मज़ेदार सी रेसिपी ठा एमेदास, सी तेस्ते हूं अगर कंदो लाफट हाने, कुकिंग विद फैसल जा तमाम शो, डिसो HD कॉयल्टी में, विजिट कर्यो असांजो YouTube चैनल, सिन्टीवी HD, कुकिंग शो